नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको PAPL के बारे में बताऊंगा, प्री अप्रूव्ड personal loan. ये state bank of India का instant personal loan है जो कि आपको S B I YONO app के माध्यम से मिलता है। अब हम इसके बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले आप ये समझिए कि ये सिर्फ एक personal Loan है, यानी कि इसके लिए आपको बैंक को किसी तरह की कोई सिक्योरिटी नहीं देनी। जो personal loan express credit आप ब्रांच में जाके लेते थे, sbi ने अब उसको आपको YONO App पर बिना किसी documentation के, बिना ब्रांच विजिट के अवेल करना शुरू कर दिया है। अब इसके अंदर कौन कौन एलिजिबल है? जो सैलरीड क्लास हैं, जिनका corporate salary package account S B I के साथ है, वो सब एलिजिबल हैं। आ, और जो बिजनेस क्लास है वो भी एलिजिबल है। लेकिन आप एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना कि आपका किसी तरह का कहीं भी किसी भी बैंक में कोई सिविल में डिफ़ॉल्ट ना हो, इस इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना। और बाकी और हम डिस्कस करते हैं। अब इसके अंदर मान के चलिए ठीक है एलिजिबल है, लेकिन ये ऑफ़र किन किन को उपलब्ध होगा? एक्चुअली sbi की क्या है कि खुद की एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी सॉफ्टवेयर्स और काफ़ी सारा उन्होंने सर्वर वगैरह सिस्टम रखा हुआ है कॉर्पोरेट सेंटर में, तो वहाँ से प्रोसेसिंग होती है। यानी कि जब आप sbi के कस्टमर हैं तो जो सिस्टम है वो खुद प्रोसेस करता है और आपके सारा डेटा कलेक्ट करके देखता है। वो सिविल देखता है, आपके पुराने ट्रांजैक्शंस देखता है, कितना क्रेडिट डेबिट हुआ है वो देखता है, कोई personal Loan चल रहा है या किसी तरह का कितना फिक्स्ड डिपॉजिट आपके अकाउंट में, वो सारी चीज़ें देखकर वह कुछ लक्की जो भाग्यशाली ग्राहक है उनको ये PAPL का ऑफर उपलब्ध होता है। ये बाकायदा आपको नोटिफिकेशन आता है, एस एम एस आता है और बैंक की तरफ से भी कॉल किया जाता है अगर आप उन भाग्यशाली कस्टमर्स में हैं जिनको PAPL का ऑफर मिल रहा है। तो अब बात करते हैं इसका जो लोन अमाउंट है वो लगभग पच्चीस हज़ार से लेके आठ लाख के बीच में हो सकता है। यानी कि आपको मिनिमम पच्चीस हज़ार और मैक्सिमम आठ लाख पर PAPL मिल सकता है। जो इसके अंदर जो रीपेमेंट पीरियड होता है मैक्सिमम सेवेंटी टू मंथ, मतलब बहत्तर महीने तक आप में आपको इस पे लोन को पेमेंट करना होता है। चूंकि PAPL छः तरह के है तो छः तरह में अलग अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट है। ये रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको नौ परसेंट से लेके बारह परसेंट पर एनम पड़ती है, जो कि लगभग सारे बैंकों से सबसे सस्ती है। जब आप इस लोन को अवेल करते हैं, यानी कि तब नोटिफिकेशन और योनो में तब आप प्रोसेस करते हैं, तो आपका सेविंग अकाउंट इंस्टेंटली क्रेडिट हो जाता है। यानी कि आपको ना ब्रांच में प्रोसेस होता है ना सिस्टम कहीं प्रोसेस करता है, इंस्टेंटली आपका सेविंग अकाउंट उतने अमाउंट से क्रेडिट हो जाता है।
अब जो इसके अंदर प्रोसेसिंग फीस है वो वन पॉइंट फाइव परसेंट है, जो मिनिमम एक हज़ार रुपये और मैक्सिमम पंद्रह हज़ार रुपये तक लग सकती है। जब भी आप इस लोन को प्रोसेस करें तो एक चीज़ इंश्योर कर लें कि आपके सेविंग अकाउंट में पाँच से दस हज़ार रुपये रहें। अगर ऐसा नहीं हुआ और आपके सेविंग अकाउंट में प्रोसेसिंग फ़ीस के पैसे नहीं हुए तो आपको ये ऑफ़र नहीं मिलेगा और फिर ये ऑफ़र आपके सिस्टम से गायब हो जाएगा, फिर आप इसको अवेल नहीं कर सकते। ऐसा काफ़ी कस्टमर्स के साथ हो चुका है। तो तब भी आप योनो ऐप में प्रोसेस करें, इंश्योर करें कि आपके सेविंग अकाउंट में लगभग दस हज़ार रुपये रखे हुए हैं, क्योंकि प्रोसेसिंग फ़ीस आपके सेविंग अकाउंट से कटेगी। अगर यदि आप इस लोन को प्री क्लोजर करवाएंगे मैच्योरिटी के पहले तो लगभग तीन परसेंट की जो आउट का अमाउंट है, जो आउटस्टैंडिंग है, वो आपको प्री पेमेंट पेनल्टी देनी होगी। आपका सिविल स्कोर इस लोन को लेने के लिए बहुत अच्छा होना चाहिए, किसी तरह का कोई डिफ़ॉल्ट ओवरड्यू नहीं होनी चाहिए, ना डी पी डी होनी चाहिए। अब इसको कैसे आता है ये, जब आप जब ऑटोमेटिकली सिस्टम जनरेट आपको भाग्यशाली ग्राहकों में बना देता है तो sbi आपको एक मैसेज करती है जिसके अंदर ये लिखा रहता है कि आप योनो ऐप के माध्यम से इतने इतने अमाउंट का PAPL ले सकते हैं। तो आप योनो ऐप के नोटिफिकेशन में उसको देख सकते हैं। अब जैसे मान के चलिए अगर आपके पास वो मैसेज नहीं आया तो आप योनो के योनो ओपन करें और वहाँ पर आपको एक बेल का आइकॉन दिख रहा होगा, आप उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का कोई मैसेज आ जाएगा, कॉन्ग्रेचुलेशन, जैसे कि इसमें आया हुआ है कि एक लाख रुपए का इनको PAPL मिलने का ऑफर है। अगर मान के चलिए आपको कंफ्यूजन है कि मिलेगा या नहीं मिलेगा तो आप सिंपल एक मैसेज भी कर सकते हैं, S M S P A P L space और जो आपके अकाउंट की चार लास्ट चार डिजिट हैं वो आपको five six seven six seven six number पर एस एम एस करनी है। इससे आपको तुरंत एक मैसेज आ जाएगा कि आप एलिजिबल हैं या नहीं हैं। अब मान के चलिए ये जो लोन अकाउंट है ये क्लोज कैसे होता है। अगर हम मान के चलिए आप रेगुलरली ई एम आई पे कर रहे हैं तो सिस्टम इसको ऑटोमेटिकली क्लोज कर देगा, लेकिन अगर आप इसको मैच्योरिटी के पहले क्लोज कराना चाहते हैं तो आपको ब्रांच में जाकर ही बंद करवाना पड़ेगा। मैंने जैसा स्टार्टिंग में कहा था कि PAPL छह तरह के हैं, यानी कि अलग अलग तरह के PAPL हैं, pre approved express credit loan, pre approved pension loan, तो यानी कि सबकी कैटेगरी एक जैसी है, ये नाम अलग अलग है। अब ये छह जो अलग अलग तरह के हैं, आप दो मिनट के लिए मेरा वीडियो रोक सकते हैं और ये पी पी टी को आप पीछे जो पी पी टी है उसको आप गौर से देख सकते हैं कि छह जो अलग अलग तरह के हैं लोन वो क्या क्या है, उनकी कितनी पेनल्टी है, कितनी प्रोसेसिंग फीस है, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट है, आप इसको देख सकते हैं। छह मैंने एक अलग अलग उसमें बनाया हुआ है।
अब ये सब तो ठीक है, लेकिन देखिए मित्रों, मैं आपको अभी एक वार्निंग देता हूँ कि आज की डेट में मार्केट में ऐसी हज़ारों ऐप हैं जो आपको instant personal loan देने का वादा करती हैं। आपको काफ़ी सारी एप्लीकेशन मिल जाएगी गूगल पे, लेकिन मैं आपको पहले ही मैं बोल चुका हूँ, मैंने एक वीडियो भी बनाया हुआ है कि इस तरह की instant P A P L app से दूर रहें। सिर्फ जो जेन्युइन ऐप्स हैं, sbi की, एच डी एफ सी की, एक्सिस बैंक की, आई सी आई सी आई बैंक की, या फिर जो अच्छी रिनोव्ड कंपनी है जिनके ऑफिस में आप जाते रहते हैं, केवल उन्हीं से आप personal Loan लें। किसी भी अननोन कंपनी से personal Loan ना लें, क्योंकि आजकल कुछ इस तरह के इंसिडेंट बहुत हो रहे हैं। जैसे कि अभी कल की बात है, पच्चीस तेईस दिसंबर की बात है कि एक आदमी को ने को खुद को सुसाइड कर ली, क्योंकि उसको जो लोन है उसने एक ऐप से लोन लिया था, फिर वो कंपनी वालों ने उसको बहुत ज़्यादा हरास किया। तो मेरी आपसे यही गुजारिश है, प्लीज़ जिन कंपनियों के बारे में आप जानते नहीं हैं उनसे लोन ना लें, नहीं तो आप बहुत बड़ी प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ मेरा वीडियो अपने व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करें ताकि ये जानकारी और लोगों तक भी पहुंच सके, और मेरा चैनल सब्सक्राइब करवा के रखें, क्योंकि मेरे चैनल पे आपको सिर्फ बैंकिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन ही मिलेगी। धन्यवाद फ्रेंड्स।